लोगों का जन्मदिन 29 June को है, उन्हें हम सबकी तरफ से जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाले वर्ष में आपके करियर में बड़े परिवर्तन के योग बन रहे हैं। संपत्ति और वाहन का लाभ आपको हो सकता है। स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव आपके रह सकता है। साल के अंत में आपके विवाह होने के योग बन रहे हैं। क्या करेंगे? पूरे साल भर भगवान शिव की अगर आप उपासना करें तो निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। देखिए, ज्यादातर लोग इस नियम को फॉलो करते हैं कि सुबह जब तक पूजा पाठ नहीं कर लेते तब तक एक अन्न का दाना भी नहीं खाते हैं। क्या अगर सुबह हम नाश्ता कर लेते हैं, कुछ खा लेते हैं, तो उसके बाद पूजा नहीं कर सकते या कर सकते हैं? देखिए, सामान्यतः प्रातःकाल स्नान करके बिना कुछ खाए पिए निराहार रह करके पूजा करना उत्तम होता है। लेकिन अगर आपको स्वास्थ्य की समस्या है, ब्लड प्रेशर है, शुगर है, खाली पेट नहीं रह पाते हैं, तो कुछ सात्विक आहार ग्रहण करके, फल खा करके, दूध पी करके या हल्का सात्विक नाश्ता करके आप उसके बाद भी पूजा कर सकते हैं। स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए पहले कुछ खाकर स्नान करके तब भी पूजा की जा सकती है। आज का हमारा महा उपाय आज के विषय से ही संबंधित है। अगर शनि की उल्टी चाल का प्रभाव आपके लिए अच्छा ना हो, जैसे 8 राशियों पर ज्यादा निगेटिव प्रभाव है, तो क्या उपाय करेंगे? रोज सुबह और शाम अब से 108 बार शनि मंत्र का जप करिएगा। ओम शं शनैश्चराय नमः। हर शनिवार की शाम को पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाइएगा और दीपक जलाने के बाद किसी निर्धन व्यक्ति को अन्न का या भोजन का दान करिएगा। ऐसा उपाय 15 नवंबर तक करते रहिए, जब तक शनि की चाल उल्टी है।
और अगर आप ऐसा करें तो शनि की उल्टी चाल का दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। अगर नौकरी संबंधित किसी मुकदमे में फंसे हुए हैं, नौकरी का कोई मुकदमा, कोई झंझट आपके साथ चल रहा है, तो हर शनिवार को सुंदर कांड का पाठ करना शुरू कर दीजिए। शनिवार के शनिवार शाम के समय अगर आप सुंदर कांड का पाठ करें तो नौकरी से संबंधित जो दिक्कतें हैं, जो समस्याएं हैं, वो समस्याएं दूर हो जाएंगी।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।